समझते हैं क्या होते हैं halophytes. Halophytes को हिंदी में बोलेंगे लवणोद्भिद पौधे, यानी कि ये पौधे ऐसे इन्वायरमेंट में उगते हैं जहाँ पर जो salt होता है, ठीक है ना, लवण होते हैं, वो सीधी अब भाषा में बात करें जो नमक का जो, ठीक है ना, एलिमेंट होता है वो ज़्यादा होता है, ठीक है ना। अगर salt ज़्यादा पाया जा रहा है वहाँ पर जो भी पौधे खड़े होंगे उन्हें ही बोलेंगे halophytes. सो स्टार्ट करते हैं। तो पहले इनकी definition, halophytes are plant that can tolerate high level of salt in their soil और वाटर एनवायरनमेंट। समझ गए ना, यानी जो salt की मात्रा होती है जरूरी थोड़ी ना कि जो वाटर में ही पाई जाए। लोग कहते हैं ना कि जहाँ समुद्र का जो नमक पानी होता है वो काफ़ी नमकीन होता है, ठीक है ना, सॉल्टी होता है। तो जो तट रेखा पर जो भी पौधे पाए जाते हैं वो कैसे होते हैं, halophytes होंगे। लेकिन नहीं, मिट्टी भी ऐसी हो सकती है जैसे रेगिस्तान की मिट्टी, ठीक है ना, वहाँ पर जो salt की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है, ठीक है ना। तो ये वो पौधे होते हैं जो टॉलरेट कर लेते हैं हाई लेवल ऑफ salt को। एडॉप्टेशंस अब समझ लेते हैं halophytes में क्या क्या एडॉप्टेशंस होते हैं। तो पहला एडॉप्टेशन होता है salt एक्सक्रीशन। जो salt ये अवशोषित कर रहे हैं क्योंकि उसी इन्वायरमेंट में खड़े हैं जहां पर salt ज़्यादा पाया जाता है, तो salt इनकी बॉडी में पहुंचेगा तो उसको ये बाहर निकाल देते हैं, ठीक है ना। So some halophytes have specialised glands और structure that allow them to excrete. Excrete बोले तो एक्सक्रीट बोले तो बाहर निकालना, excess salt through their leaves और roots. देखो पत्तियां हैं, पत्तियों में ये सफेद सफेद नजर आ रहा है ना, यानी कि यही है salt एक्सक्रीशन, ठीक है ना, पत्तियां salt को बाहर निकाल रही हैं, ठीक है। ये चीज एक तो Adaptation ये हो गया। दूसरा, मान लो अगर सारे salt ना भी निकाल पाए, अगर salt को बाहर निकाल रही हैं तो पहले एब्जॉर्ब भी तो किया होगा, ठीक है ना, अंदर पहुंचा होगा, तो ये salt को टॉलरेंस भी कर ले जाते हैं। So halophyte have mechanism that enable them to tolerate high salt concentration in their cell, यानी कि अपनी बॉडी की जो सेल्स होती हैं ना, वहां पर ये salt को उसके हाई कंसंट्रेशन को स्टोर कर लेती हैं, ठीक है ना, विदाउट बीइंग डैमेज्ड, ठीक है ना। ये डैमेज हो, ये डैमेज नहीं होते हैं, उससे पहले ही salt को क्या करते हैं, स्टोर कर लेते हैं। उसके लिए करते क्या है कि अपनी बॉडी में कुछ कंपार्टमेंट्स बना लेते हैं, ठीक है ना, such as by compartmentalizing the salt into specific tissues और ऑर्गेनल्स। एक पौधा है, एक पौधे के कुछ पार्ट्स ऐसे हो जाएंगे जो स्पेशली ये डेवलप कर लेगा, इसलिए क्योंकि वहाँ salt को स्टोर करना है, क्योंकि ये जिस इन्वायरमेंट में खड़ा है वहाँ से salt को लगातार एब्जॉर्ब कर रहा है, ठीक है ना, तो बॉडी में पहुंच रहा है। अब पत्तियों से तो निकाल रहा है, लेकिन क्या सारा निकल जाएगा, जरूरी नहीं है। तो इसकी बॉडी में कुछ कंपार्टमेंट्स बने होंगे, ठीक है ना, कुछ टिश्यूज या ऑर्गेनल्स में, ठीक है ना, उन salt को क्या कर लेता है, स्टोर कर लेता है। तो एक चीज ये भी हो जाएगी। आगे समझते हैं water uptake. Halophytes have adopted their root system to, to be able to take up water efficiently from the saline environment, ठीक है ना। अगर ऐसे दलदल में कोई पौधा उगा हुआ है, जैसे ये देख लो, ठीक है ना, जैसे जो इंडिया में बात करें जो रन ऑफ कच्छ, ठीक है ना, जो कच्छ का है जो एरिया है, वहाँ पर ऐसे दलदल मिलेगा तो यहाँ salt बहुत होता है। तो ये इस तरीके से अपने रूट सिस्टम को अडॉप्ट कर लेते हैं कि इस सैलाइन इन्वायरमेंट में भी पानी को आसानी से एब्जॉर्ब कर पाएँ, यानी कि अवशोषित कर पाते हैं पानी को, ठीक है ना।
Take up water efficiently from saline environment such as by developing specialized root hairs that can absorb both water and salt, ठीक है ना। तो ये जैसे मान लो खड़े हैं, चूंकि इस इन्वायरमेंट में salt बहुत होगा तो कुछ इस तरीके से अपनी जड़ों को एब्जॉर्ब वो क्या कर लें, अडॉप्ट कर लेंगे कि यहाँ पर भी पानी को एब्जॉर्ब कर पाएँ। अगला photosynthesis. Halophytes have evolved ways to carry out photosynthesis in salty environment, ठीक है ना। यानी कि इनके अंदर वो भी क्षमताएं विकसित हो चुकी हैं कि बड़ी आसानी से सॉल्टी इन्वायरमेंट में भी फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं, such as by using specialized pigments और adopting their leaf structure to minimize water loss. क्योंकि ये ऐसे इन्वायरमेंट में खड़े हैं जहाँ पर पानी जो काफ़ी सॉल्टी है, तो अगर ये पानी को ज़्यादा ऑब्जर्व करेंगे ना, salt भी इनके अंदर आएगा, ठीक है। तो कुल मिला के इनको पानी को थोड़ा बचाना होता है, तो इस तरीके से अपना जो लीफ स्ट्रक्चर वो इस तरीके से बना लेते हैं, ठीक है ना, कि जिससे वो पानी का जो लॉस होता है उसको कम से कम में क्या कर सकें, फोटोसिंथेसिस कर सकें, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा, इनके अंदर क्या क्या एडॉप्टेशंस होते हैं, आगे और समझ लेते हैं। टाइप्स ऑफ halophytes, देखो एक तो क्या होते हैं मैंग्रोव्स, ये जो बड़े बड़े पेड़ नजर आ रहे हैं ना, पूरा पानी भरा हुआ है, ये जो पेड़ है इनको बोलेंगे mangrove. So these are halophytes that grow in coastal areas और एस्चुरी, एस्चुरी को हिंदी में क्या बोलते हैं, ज्वार नदमो, कोस्टल बोले तो तटरेखा, and are adapted to tidal inundation and high level of salt, ठीक है ना। यहाँ पर तेजी से टाइड्स आएंगी, पानी तेजी से फ्लो होगा, तो ये एडॉप्टेड होते हैं अपनी मजबूती से। देखो जड़ें देखो चारों तरफ फैली हुई हैं इनकी, ठीक है ना, तो बड़ी मजबूती से खड़े होते हैं, तो ये होते हैं मैंग्रोव। दूसरे salt marsh plant, ये देखो ये दलदल जो नजर आ रहा है ना, जैसे कच्छ में भारत की बात करें तो यहाँ पर एक दलदल है, यहाँ पर बहुत पानी नहीं है लेकिन एक ऐसा दलदल है जहाँ पर salt की मात्रा काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है ना। So these are halophytes that grow in salt marshes, marshes बोले तो दलदल एक तरीके का होता है, ठीक है, जैसे वेटलैंड्स, बॉक्स, ठीक है ना, salt सॉरी मार्सेस, इन पर मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ। आई थिंक एक्वेटिक जो इकोसिस्टम है वहाँ पर सारे वीडियोस पड़े हुए हैं। तो ऐसे अगर दलदल में कोई पौधे उग रहे हैं तो उनको बोलेंगे salt marsh plants, ठीक है ना। Which are areas of coastal wetland that are regularly flooded by tides. यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, हमेशा पानी नहीं होता है रेगुलरली, लेकिन टाइम टाइम पर यहाँ पानी आता रहता है, तो जिससे कि यहाँ पर एक दलदल बन जाता है। तीसरे भी होते हैं डेजर्ट halophytes, ठीक है ना, जो रेगिस्तान होता है ना, तो यहाँ पर धूप बड़ी तेज पड़ रही होती है, तो पानी तो पूरा यहाँ से निकल जाता है, salt salt बचता है, तो यहाँ भी salt की जो मात्रा होती है काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। So these are halophytes that grow in desert regions where the soil is saline due to high evaporation rates and low rainfall. पानी यहाँ कम बरसता है लेकिन इवेपोरेशन बहुत ज़्यादा होता है, तो यहाँ की मिट्टी में ना salt काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है ना। तो ये क्या होते हैं, डेजर्ट halophytes होते हैं। तो ये हमने क्या समझाया आपको, लवणोद्भिद् क्या कह, किसे कहते हैं, बोले तो halophytes किसे कहते हैं।